हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Shivani art gallery पर। तो इस वीडियो में हम बना रहे हैं मोटू का face mask, क्योंकि मेरे पास कमेंट आया था कि motu patlu का face mask बनाइए। तो सबसे पहले मैं मोटू का face mask बना रही हूँ, फिर इसके बाद मैं पतलू का face mask बनाऊँगी। मोटू का मास्क बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है पिंक कलर का पेपर। पहले आपको बता दूँ कि मोटू एक कार्टून कैरेक्टर है, सभी ने motu patlu कार्टून देखा ही होगा। तो मैंने इसे बनाने के लिए पिंक कलर का पेपर लिया है, आप कोई भी लाइट कलर का पेपर ले सकते हो। फिर हम यहाँ पर मोटू के फेस का शेप ड्रॉ करके कट कर लेंगे। तो पेपर को फोल्ड करके कट किया मैंने, जिससे दोनों साइड से बराबर कट हो गया। और यहाँ पर मैं मोटू की नोज़ भी कट कर रही हूँ। तो नोज़ हम अभी लगाएंगे नहीं, कट करके रख लेंगे, बाद में नोज़ को हमें लगाना है आउटलाइन करके। तो अब हम मोटू की आंखें बना लेंगे। मोटू की आंखें गोल होती है, तो हम यहाँ पर गोल आंखें ही बना रहे हैं। मैं पेपर को डायरेक्ट कट कर रही हूँ, आप पहले सर्कल ड्रॉ कर लें फिर कट करें तो आपको आसानी होगी। तो यहाँ पर गलती से दो आंखों की जगह चार आंखें कट हो गई है, तो मैंने <laughs> दो आंखें रख देती हूँ, पतलू बनाऊँगी जब काम आएंगी। तो ये वाली मैं दो आंखों का यूज़ कर लेती हूँ। तो अब मैं ले रही हूँ ब्लैक कलर का पेपर, क्योंकि जो हमने वाइट कलर का पेपर कट किया है उसके ऊपर ब्लैक कलर का पेपर लगाएंगे। कोई भी एनिमल बर्ड का face mask बनाया, मैंने बनाया, आपने वीडियो देखी हो तो आपको पता ही होगा, हम आँखों को बनाने के लिए 3 या 4 कलर का उपयोग करते हैं, जिससे हमारे face mask की आंखें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन कोई भी कार्टून कैरेक्टर होते हैं उसमें इस तरह की आंखें नहीं होती है, आंखें बहुत सिंपल दिखाई देती है। वाइट कलर में ब्लैक कलर दिखाई देता है बस, और ज़्यादा कुछ नहीं दिखाई देता। इसलिए हमें मोटू की आंखें थोड़ी सिंपल बनानी पड़ेगी, वरना मैं कुछ और नया करके कुछ क्रिएटिव कर सकती थी, बट हमें मोटू से मोटू जैसा बनाना है, इसलिए सेम उसी तरह की आंखें बनानी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर मोटी मोटी आईब्रो बना ली है और छोटे छोटे से सर्कल कट कर रही हूँ आँखों में लगाने के लिए, जिससे हमारी आंखें थोड़ी तो अच्छी लगने लगे। तो यहाँ पर इतना छोटा सर्कल अगर आपको कट करते नहीं बने तो आप कोई भी एक्रेलिक या पोस्टर कलर का यूज़ कर सकते हो। तो अब हम क्या करते हैं, इन सभी को चिपका लेते हैं, फिर आगे की प्रोसेस करेंगे, वरना मैं भी कंफ्यूज हो जाऊंगी। क्योंकि मुझे भी थोड़ा जो motu patlu बनाने में है ना डर लग रहा था, क्योंकि मोटू के तो चलो थोड़े हेयर भी है, मूछ है, तो मोटू तो बना सकते, पतलू पता नहीं कैसे बनेगा। मोटू का फेस कट करते टाइम मुझे लग रहा था कि यार गड़बड़ ना हो जाए, क्योंकि मोटू ऐसा बनना चाहिए दिखने से ही मोटा लगे।
वो तो अब मैंने तो पूरा ट्राई किया अपना कि मोटू जैसा ही बने। अब लास्ट में कंप्लीट होने पर समझ आएगा कि हमारा मोटू कैसा लग रहा है। तो अब हम यहाँ पर मोटू की मूछें बना लेते हैं। तो दोनों मूछों को हम साथ में बनाएंगे, इसलिए मैंने पेपर को फोल्ड कर लिया है और कुछ इस तरह से मैं मूछ की डिज़ाइन बना रही हूँ। डिज़ाइन बनाने के बाद हम उसी तरह से पेपर को कट कर लेंगे। मुझे लग रहा है, मुझे जब मैंने स्टार्ट किया था मोटू बनाना तब मुझे ये बहुत डिफ़िकल्ट लग रहा था, लेकिन मुझे लग रहा है मोटू बनाना तो इजी है, डिफ़िकल्ट तो पतलू को बनाना हो सकता है। अब इसके बाद वाली वीडियो में हम पतलू को बनाएंगे, अभी तो हम मोटू को बनाते हैं। और देख सकते हो मूछें कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है। हमें मूछें चिपका देना है फेविकॉल से, फिर उसके ऊपर हम नोज़ चिपकाएंगे, जो मैंने नाक का जो सर्कल कट करके रखा है वो। तो मूछें हम सेंटर में चिपका देंगे। और जो नोज़ के लिए मैंने पेपर कट करके रखा है, पहले मैं पेपर की आउटलाइन करूँगी फिर चिपकाऊंगी, क्योंकि कलर स्किन कलर सेम है तो नोज़ अच्छे से दिख नहीं पाएगी, और हम आउटलाइन कर देंगे ना तो नोज़ ज़्यादा अच्छे से दिखेगी। थोड़ा मैं कुछ भी face mask या कुछ बनाती हूँ ना तो मैं ऐसा दिमाग लगाती हूँ स्टार्टिंग में ही, मैं मुझे थोड़ा डिसाइड कर लेती हूँ कि मैं ऐसा करूँगी तो ऐसा अच्छा लगेगा, इसको इस तरह से बनाऊँगी तो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा, फिर मैं तो बनाना शुरू करती हूँ। तो आप खुद ही देख सकते हो मैंने नोज़ पर आउटलाइन करी है तो थोड़ी अलग दिख रही है उठ के, वरना नोज़ हमारी नहीं दिख पाती। अब हमें मोटू के लिप्स बनाना है। तो मोटू हंसता है ना तो सिर्फ कुछ दिखता नहीं है, ब्लैक ब्लैक दिखता है। तो फिर मैंने सोचा कि यार ब्लैक पेपर से ही मैं मोटू का मुंह बना देती हूँ। तो फिर आप ही देख सकते हो कितना बुरा लग रहा है लगाने के बाद, ऐसा लग ही नहीं रहा है कि मोटू का मुंह है। आंखें भी, आईब्रो भी, मूंछ भी, सब कुछ पूरा ब्लैक कर दिया, मुंह भी ब्लैक। मुझे ये मुंह बिल्कुल भी मुंह जैसा नहीं लग रहा, मुझे दाढ़ी जैसा लग रहा है। तो मैं तो इसे नहीं लगाऊंगी, मैं तो रेड पेपर से इसका मुंह बना के लगाने वाली हूँ। मैंने बहुत सोचा कि वापस से ब्लैक पेपर लगा दूँ या नहीं लगाऊँ, फिर मैंने सोचा यार चलो पेंसिल से ड्रॉ करके कलर कर देती हूँ मुंह में, लेकिन मुझे ये भी थोड़ा नहीं जम रहा था। पेंसिल से ड्रॉ करने के बाद भी मुझे ये बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि यार अच्छा लगेगा या नहीं। फिर भी मैंने सोचा नहीं ब्लैक पेपर को ही फिर से लगा देती हूँ, लेकिन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। इसे बिल्कुल निकाल के फेंको और रेड पेपर लो और <laughs> रेड पेपर से लिप्स बनाऊंगी और मोटू के लिप्स चिपकाऊंगी। यहाँ पर मुझे बहुत कन्फ्यूज़न हुआ मुंह बनाने में।
कि थोड़े दांत बनाऊं या मुंह बनाऊं या क्या बनाऊं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। ये मेरे लिए बहुत रिस्की काम था, फिर भी मुझे करना तो था क्योंकि हमारा टास्क है और इसे कंप्लीट करना और अच्छा बनाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अब मुझे मोटू थोड़ा अच्छा लग रहा था रेड पेपर में, क्योंकि lips pink, orange, red colour के होते हैं, तो इसी कलर से ये अच्छे भी दिखते हैं। तो अब मुझे थोड़ा मोटू हमारा अच्छा लग रहा था और इसमें लास्ट में हम आउटलाइन भी करेंगे तो और अच्छा लगने लगेगा। अब क्या है, मोटू लग रहा है टकला, तो मोटू के हेयर बना देते हैं। तो हेयर मैं थोड़े डाउन करके कट करूँगी। पेपर को फोल्ड कर लिया ताकि दोनों तरफ के हेयर कट हो जाएंगे। थोड़े थोड़े हेयर लगाना है बस कान के पास। और मैं क्या बोल रही हूँ कि कान के पास हेयर लगाना है और कान मोटू के बनाए नहीं, कान बनाना तो मैं भूल ही गई। तो चलो पहले हेयर बना लेते हैं, फिर मोटू के कान बनाएंगे। तो देख लेते हैं हेयर कहाँ लगाना है। तो चलो हेयर तो बन गए, अब कान और बना ही देते हैं क्योंकि कान के पीछे हेयर लगने वाले हैं मोटू के। अभी तो बहुत अजीब लग रहा है ना, कभी-कभी ऐसा होता है हम कुछ करते हैं और कुछ चीज़ें हम भूल जाते हैं, फिर लास्ट में याद आती है यार कि ये तो हमने किया ही नहीं। तो यहाँ पर कान चिपका देती हूँ और फिर उसके पीछे हेयर चिपका लूँगी। कान बहुत सिंपल से लग रहे हैं, तो थोड़ी सी मैं डिज़ाइन भी बनाऊँगी इसमें। यहाँ पर दोनों हेयर को चिपका लेंगे। थोड़े थोड़े हेयर दिखने चाहिए, ज़्यादा हेयर दिखे ये ऐसा कुछ भी ज़रूरी नहीं है। तो हमारा मोटू बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा है, मोटू का फेस भी मोटा लग रहा है तो अच्छा लग रहा है। ये मार्कर ज़्यादा अच्छे से चल नहीं रहा है वैसे। मैंने अभी नया मार्कर ख़रीद के लाई थी, वो मार्कर भी मेरा पता नहीं क्या फेविकॉल पे मैंने चला दिया था, तो नया का नया मार्कर मेरा चलना बंद हो गया था। तो ये वाला तो बिल्कुल नहीं चल रहा है, इसके ऊपर मुझे दूसरा मार्कर यूज़ करना पड़ेगा। तो ये वाला मार्कर यूज़ कर लेते हैं। ये वाला मार्कर मेरा पुराना है, फिर भी ये अच्छा चलता है। और सेम इसी तरह का मैंने एक और मार्कर लेके आई थी, वो मेरा ख़राब हो गया। तो मुंह पर भी थोड़ी आउटलाइन कर लेते हैं। वैसे ख़राब तो ये वाला मार्कर भी मुझे लग रहा है हो चुका है, मुझे नया मार्कर लाना ही पड़ेगा। तो थोड़ी मुंह पर आउटलाइन कर लेते हैं, आंखों पर आउटलाइन कर ली है।
थोड़ा कुछ ऐसा लग रहा था कि मैं और ऐसा क्या कर सकती हूँ मोटू के फेस में जिससे और अच्छा लगे, लेकिन ज़्यादा अच्छा करते करते भी हम face mask को ख़राब कर लेते हैं। इसलिए जैसा भी है जो भी है, अब हमारा मोटू बहुत अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है, आपको कैसा लग रहा है कमेंट ज़रूर कर देना। मोटू जी रेडी हो गए हैं।
तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये वाला मोटू का face mask कैसा लग रहा है? मेरे बालों में मोटू के बाल दिखाई नहीं दे रहे हैं तो थोड़ा इधर करके दिखाती हूँ मैं। तो ये देखो मोटू पीछे से कुछ इस तरह से दिख रहा है और आगे से कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो जल्दी से कमेंट करके बता दो आपको ये कैसा लग रहा है। वैसे मुझे मोटू का फेस बनाने में थोड़ा डर लग रहा था क्योंकि थोड़ा यहाँ से मोटा था और इधर से थोड़ा पतला और यहाँ से मोटा, तो मोटू को थोड़ा ऐसा दिखाना था कि वो मोटा है, वाकई वो मोटा है। मुझे इसको बनाने में थोड़ा डर लग रहा था, लेकिन फाइनल रिजल्ट आप देख सकते हो, ये बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। ये पिंक कलर की जगह आपके पास स्किन कलर हो तो आप वही पेपर यूज करना। मेरे पास पिंक कलर ही था इसलिए मैंने इसे यूज किया है। तो अब मैं इसके बाद पतलू की वीडियो बनाने वाली हूँ, तो उस वीडियो को भी जरूर देखना। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।